तो वो उन्होंने करके भी दिखाया, कोटा में करके दिखाया। कोटा में फिलहाल कहा जा सकता है कि डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट कोटा की धरती पर चल रहे हैं, चाहे चंबल रिवर फ्रंट से लेकर के जो अंडरपासेस, जो ओवरब्रिज से लेकर के तमाम जो चीज़ें चल रही हैं, फिलहाल कह सकते हैं 2 दर्जन से ज़्यादा प्रोजेक्ट कोटा में चल रहे हैं।
जी
और वो तस्वीर देखने को मिलती है कि जब भी शांति धारीवाल कोटा आते हैं तो वो तमाम प्रोजेक्ट्स की जो गति है, उनका कामों का जो जायजा है वो लेने के लिए पूरी प्रशासनिक मशीनरी के साथ में मौके पर पहुंच जाते हैं।
बिल्कुल,
यानी कि प्रोजेक्ट फिलहाल कोटा में चल रहे हैं, उनकी डेवलपमेंट की गति क्या है उसको भी समय पर, तो निश्चित तौर पर बूंदी कोटा से सटा हुआ इलाका है, 35 किलोमीटर दूर बूंदी है, तो कह सकते हैं कि बूंदी के ज़्यादातर लोग कोटा से जुड़े हुए हैं, तो उनके जहन में ये बात होती है कि इतना डेवलपमेंट अगर वहां पर हो रहा है तो वहां पर भी होगा।
हवाएं तो जाती हैं, हवाएं तो लेकर जाती हैं हिमांशु, हवाएं तो लेकर जाती हैं बातों को, और कहते हैं कि बात निकली है तो दूर तलक जाएगी।
तो बिल्कुल।
वो बात चाहे अच्छी हो या बुरी, जाती जरूर है दूर तलक। वो अलग बात है कि बाद में लोग उस पर पड़ताल करने की कोशिश करते हैं, चर्चा और विमर्श मंथन करने की कोशिश करते हैं। लगातार तस्वीरें अलग अलग जगहों की दिखाई पड़ रही हैं। अखिलेश भी डूंगरपुर में हैं। अखिलेश, आपके पास आते हैं, अपडेट फटाफट बताइए कि क्या कह रहा है हाल डूंगरपुर का। अखिलेश, आवाज मिल रही है क्या आपको?
हाँ जी आशीष जी,
प्लीज बताएं
हेलो।
अखिलेश, बताएं क्या कुछ वहां पर अपडेट इस वक्त आपके पास?
देखिए आशीष, बताना चाहूंगा कि जो सागवाड़ा और जो डूंगरपुर निकाय चुनाव के जो मतगणना जारी थी, जिसमें सागवाड़ा में कांग्रेस ने अपना बोर्ड बना लिया है। जो अभी तक हमारे पास में जो डिटेल आई है वहां पर 35 में से 26 सीटों के जो परिणाम आए हैं उसमें से 18 सीटें जो है कांग्रेस के खाते में गई है, जिसके चलते सीधे सीधे लग रहा है कि वहां कांग्रेस ने अपना बोर्ड बना लिया है। तो वहीं अगर डूंगरपुर नगर परिषद की बात करें तो यहाँ पर एक बार फिर बीजेपी ने इतिहास दोहराया है और लगातार छठी बार अपना बोर्ड बनाया है। 27 सीटें जो है वो 40 के अंदर से वो 27 सीटें जो वार्ड जो है वो बीजेपी ने जीते हैं। इसके अलावा दो जो बीजेपी के जो बागी निर्दलीय चुनाव लड़े थे उन्होंने भी जीत हासिल की है। अभी जो कांग्रेस के खाते में जो है 5 सीटें गई हैं और अन्य जो निर्दलीय बीटीपी समर्थित जो निर्दलीय थे उन्होंने जीत हासिल की है। जी आशीष।
बिल्कुल अखिलेश, लेकिन जहां तक बात बार बार आदिवासियों के हक की की जाती रही है, बार बार जिक्र किया जाता रहा है उनके नाम पर वोट का, असर राजनीतिक दलों के बीच में अगर वोट में होने वाले बंटवारे की है तो किस तरीके से इसको देखा जाए? क्योंकि आपने कहा कि यहां का रिजल्ट आ गया, स्पष्ट तौर पर कांग्रेस ने लीड यहां पर कर ली है जहां तक आपने जानकारी दी है, तो ऐसे में जो वोट हैं वो क्या लग रहा है कि किस तरफ इशारा कर रहे थे कि आदिवासी वोट बैंक क्योंकि बहुत बड़ा है यहां पर?
बिल्कुल आशीष, खासकर जैसे डूंगरपुर नगर परिषद की बात करूँ तो इस बार जो चेयरमैन की जो सीट है वो एसटी वर्ग के लिए आरक्षित है और इस लिहाज से जो बीटीपी ने है इस बार डूंगरपुर नगर परिषद के अंदर भी जो अपने समर्थित निर्दलीय उम्मीदवार उतारे थे और।